हेलो स्टूडेंट्स स्टूडेंट्स हमारे कंट्री के दो इम्पोर्टेंट फंड हैं। किसी भी इमरजेंसी सिचुएशन में किसी भी विक्टिम को रिलीफ देने के पर्पज़ से पीएम नेशनल रिलीफ फंड और pm cares fund, जिसको कोविड के समय में क्रिएट किया गया था। तो स्टूडेंट्स, आज हम इस video के अंदर इन दोनों फंड्स के बारे में जानेंगे कि ये फंड्स कब इस्टेब्लिशमेंट में आए, क्या-क्या इनके स्पेशल प्रोविज़न हैं, फंड को कौन गवर्न करता है, क्या ये आरटीआई एक्ट के अंडर में आते हैं या नहीं आते हैं। तो इन सब के बारे में आज हम इस video के अंदर बात करेंगे। तो students, PM national relief fund है और pm cares fund है, जिसके बारे में आज हम बात करने वाले हैं। सबसे पहले अगर हम बात करें PM national relief fund, student जैसा कि इसके नाम से शो हो रहा है, नेशनल रिलीफ फंड है। कोई भी अगर नेशन के अंदर कोई भी इमरजेंसी सिचुएशन आती है, कोई भी यहाँ पे डिजास्टर क्रिएट होता है, तो उस समय में इस फंड को यूज किया जाता है। अगर हम बात करें पीएम नेशनल रिलीफ फंड की, तो स्टूडेंट्स इसको कॉन्स्टिट्यूट किया गया था पीएम नेशनल फंड को जब 1948 के समय में हमारे उस समय जो प्राइम मिनिस्टर थे पंडित जवाहरलाल नेहरू, उनके द्वारा इसको फंड को कॉन्स्टिट्यूट किया गया था, क्योंकि उस समय इंडिया हमारा जो पार्टीशन है उसका जो क्राइसिस है उससे हम जूझ रहे थे। तो पार्टीशन की वजह से जो लोग पाकिस्तान से इंडिया के अंदर माइग्रेट किए थे पार्टीशन की वजह से, तो उन लोगों को यहाँ पे रिलीफ प्रोवाइड की गई थी इस फंड के थ्रू। स्टूडेंट्स, अगर हम बात करें करंटली सिचुएशन में कोई भी अगर नेचुरल क्लाइमेटी होती है, कोई फ्लड की सिचुएशन है, कहीं पे एक्सीडेंट होता है या साइक्लोन की सिचुएशन आती है या अर्थक्वेक है। अभी आप रिसेंटली देखिए कि जो गुजरात की मोरबी के अंदर जो ब्रिज का कोलैप्स हुआ, वहाँ भी जो विक्टिम्स हैं, विक्टिम्स की फैमिलीज़ को जो यहाँ पे असिस्टेंस प्रोवाइड किया गया, वो पीएम नेशनल रिलीफ फंड के थ्रू ही वो असिस्टेंस है वो प्रोवाइड किया गया। तो प्रेजेंट समय में इस तरीके के कोई भी नेचुरल डिजास्टर या नेचुरल क्लाइमिटी कोई क्रिएट होती है तो उस समय में यहाँ पे जो रिलीफ है वो पीएम नेशनल रिलीफ फंड के थ्रू ही प्रोवाइड की जाती है। स्टूडेंट्स, इसके अंदर में बेसिकली जो यहाँ पे जो मेडिकल ट्रीटमेंट से रिलेटेड भी इसको यूज किया जाता है। सपोज कीजिए कोई पुअर पर्सन है, कोई पुअर सिटीजन है कंट्री का, वो अपनी हेल्थ के सर्वाइवल का जो भी एक्सपेंडिचर है उसको अफोर्ड नहीं कर सकता, तो उसका यहाँ पे मेडिकल ट्रीटमेंट के लिए भी एसिड अटैक के विक्टिम्स हैं, कैंसर ट्रीटमेंट है, मेजर एक्सीडेंट्स हैं, रायोट्स के कोई विक्टिम्स हैं, तो उन सबको भी यहाँ पे जो रिलीफ है वो पीएम नेशनल रिलीफ फंड के थ्रू ही प्रोवाइड की जाती है।
स्टूडेंट्स 1948 के अंदर इसको इस्टेब्लिश किया गया, बट ये एक पब्लिक कंट्रीब्यूशन फंड है, पब्लिक के द्वारा यहाँ पे कंट्रीब्यूट किया जाता है। अगर हम बात करें पीएम नेशनल रिलीफ फंड के अंदर अगर आप मिनिमम जो पैसा है वो यहाँ पे रिलीफ में देना चाहते हो तो वो है हंड्रेड आर एस, हंड्रेड रुपी आप यहाँ पे मिनिमम पैसा है जो यहाँ पे डोनेट कर सकते हो। मैक्सिमम आप अपने जो आपका जो स्टेटस है इकोनॉमिक फाइनेंशियल सिचुएशन के अकॉर्डिंग आप कर सकते हो। तो मिनिमम हंड्रेड आर एस है वो आप यहाँ पे पब्लिक कंट्रीब्यूशन के थ्रू लोग यहाँ पे डोनेट करते हैं। स्टूडेंट्स पब्लिक फंड होने की वजह से, पब्लिक कंट्रीब्यूशन रिसीव करने की वजह से यहाँ पीएम नेशनल रिलीफ फंड को कोई भी बजटरी सपोर्ट है, कोई भी बजट का जो सपोर्ट है गवर्नमेंट के द्वारा वो यहाँ पे नहीं प्रोवाइड होता है। इसके अलावा अगर हम बात करें कि इस फंड के अंदर से अगर जितना भी पैसा यहाँ पे आयात आता है, जो पैसा यहाँ पे रिसीव होता है कंट्रीब्यूशन के थ्रू, इस पैसे को गवर्नमेंट के द्वारा यहाँ पे इसको यूज भी किया जाता है। कॉमर्शियल जो कॉर्पस का जो फंड है उसको इन्वेस्ट किया जाता है बहुत सारी जगह, जिस तरीके जिससे इससे कुछ मनी है वो जनरेट किया जा सके। अगर हम बात करें फंड के अंदर से अगर जो पैसा है वो विक्टिम्स को अगर देना है तो ये जो मनी है जो डोनेट करने की जो कम्प्लीटली पावर है, जो अप्रूवल है वो प्राइम मिनिस्टर का होता है। प्राइम मिनिस्टर यहाँ पे अप्रूवल करते हैं कि उनके ही अप्रूवल से पीएम नेशनल रिलीफ फंड के अंदर जो पैसा है वो यहाँ विक्टिम्स को ग्रांट किया जाता है, उनको दिया जाता है। पीएम नेशनल रिलीफ फंड पार्लियामेंट के एक्ट के द्वारा या पार्लियामेंट के द्वारा नहीं बनाया गया है, एक पब्लिक फंड है और कोई भी बजटरी सपोर्ट भी नहीं है और पार्लियामेंट के द्वारा भी नहीं बनाया गया है। फंड यहाँ पे एक ट्रस्ट को रिकॉग्नाइज करता है, ट्रस्ट के रूप में इस फंड को रिकॉग्नाइज किया गया है इनकम टैक्स एक्ट के थ्रू। पीएम इसको मैनेज करते हैं हमारे प्राइम मिनिस्टर। और भी बहुत सारे डेलीगेशन हैं जिसमें टाटा ट्रस्ट है, कांग्रेस के जो प्रेसिडेंट होते हैं वो इसके मेंबर होते हैं इस ट्रस्ट के। स्टूडेंट्स यहाँ पे आपको देखने को मिलेगा कि ट्रस्ट के रूप में इसको यहाँ रिकॉग्नाइज करने की वजह से इनकम टैक्स एक्ट है उसके अंदर में इसको हंड्रेड परसेंट एग्जेम्पशन मिला हुआ है। इनकम टैक्स यहाँ पे, इनकम टैक्स एक्ट यहाँ पे अप्लाई नहीं होता है। इसके अलावा हम अगर हम बात करें PM national relief fund voluntary contribution यहाँ पे रिसीव करता है। कोई भी इंडिविजुअल पर्सन है वो यहाँ पे कंट्रीब्यूशन कर सकता है, कोई इंस्टीट्यूशन है यहाँ पे जो अपना जो कंट्रीब्यूशन है वो कर सकता है। बजटरी सपोर्ट यहाँ पे नहीं प्रोवाइड की जाती है। पीएसयू से पैसा जो जो हमारे पब्लिक सेक्टर यूनिट हैं उनसे भी जो पैसा है वो रिसीव नहीं किया जाता है।
पीएम नेशनल रिलीफ फंड के अगर हम ऑडिट की बात करें तो यहाँ पे जो इंडिपेंडेंट ऑडिटर होते हैं outside the government means the CAG के द्वारा यहाँ पीएम नेशनल रिलीफ फंड को ऑडिट नहीं किया जाता है। तो स्टूडेंट्स ये पीएम के नेशनल रिलीफ फंड के बारे में कुछ बातें थी। मिनिमम पैसा जो आप कंट्रीब्यूट करते हो वो यहाँ पे सौ रुपये आप कर सकते हो, जो यहाँ पे मिनिमम मनी है कंट्रीब्यूशन के लिए। अगर हम बात करें नेक्स्ट हमारे फंड की, PM cares fund. Students PM cares fund basically citizens का असिस्टेंस है, रिलीफ करना है इमरजेंसी सिचुएशन को, इमरजेंसी सिचुएशन कोई भी क्रिएट होती है उस समय। pm cares fund को यहाँ पे जब कोविड नाइन्टीन का आउटब्रेक हुआ उस समय में इस फंड को क्रिएट किया गया। ये एक पब्लिक चैरिटेबल ट्रस्ट है, पब्लिक चैरिटेबल ट्रस्ट के रूप में इसको रजिस्टर किया गया है pm cares fund को। और यहाँ पे pm cares fund की जो ट्रांसपेरेंसी है उससे रिलेटेड काफ़ी इश्यू हैं वो रेज किए गए थे जो अपोजिशन पार्टीज़ हैं उनके द्वारा कि pm cares fund को यहाँ पे आरटीआई के अंडर होना चाहिए, इससे रिलेटेड इन्फॉर्मेशन होनी चाहिए कि इसका मनी है, जो कितना मनी है, कितना मनी इससे स्पेंड कर दिया गया है, उन सब के बारे में। तो जैसे ही कोविड नाइन्टीन का आउटब्रेक हुआ 27 जो मार्च है 2020 के समय में इसको एक पब्लिक चैरिटेबल ट्रस्ट के रूप में pm cares fund को उस समय में इस्टेब्लिश किया गया। इसका बेसिक पर्पज़ ये था, कोई भी हेल्थ इमरजेंसी से रिलेटेड सिचुएशन अगर क्रिएट होती है उस समय में इस फंड के द्वारा जो मनी है उसको स्पेंड किया जाएगा। इमरजेंसी सिचुएशन है, कोई डिस्ट्रेस वाली सिचुएशन है या नेचुरल डिजास्टर जो मैन मेड हो या नेचुरल हो, उस समय में इसका जो मनी है वो यहाँ सिटीजन्स को असिस्टेंस या सपोर्ट प्रोवाइड कराने के रूप में दिया जाएगा। स्टूडेंट्स यहाँ पे अगर हम बात करें pm cares fund की, तो pm cares fund के जो एक्स ऑफिशियल जो चेयरमैन होते हैं वो हमारे प्राइम मिनिस्टर होते हैं। प्राइम मिनिस्टर इसका जो ट्रस्ट है, जो पब्लिक चैरिटेबल ट्रस्ट है, इसके चेयरमैन होते हैं, एक्स ऑफिशियल चेयरमैन पीएम होते हैं। इसके अलावा ट्रस्ट के जो मेंबर्स हैं वो यहाँ पे आपको defence minister, minister of home affair और मिनिस्टर ऑफ फाइनेंस, जो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया की ये जो तीनों मिनिस्ट्री हैं, इनके भी जो मिनिस्टर जो होंगे वो आपको इसकी जो ट्रस्ट है उसके यहाँ पे मेंबर दिखाई देंगे। इसके अलावा और भी बहुत सारे मेंबर्स होते हैं जिनको यहाँ पे पीएम के द्वारा नॉमिनेट किया जाता है, पीएम के द्वारा इनको इनवाइट किया जाता है, जिसके अंदर स्पेशली आपको थ्री ट्रस्टी हैं वो देखने को मिलेंगे। जो इसके बोर्ड के ट्रस्टी होते हैं वो एमिनेंट पर्सन होने चाहिए, उनको रिसर्च के सेक्टर में नॉलेज हो, क्या health science, social work, law, public administration और फिलेंथ्रोपी से रिलेटेड उनको यहाँ पे लाइफ में एक्सपीरियंस होना चाहिए, उन्हीं लोगों को यहाँ पे नॉमिनेट किया जाता है। अभी रिसेंटली 2022 के समय में 2022।
बाईस में आप देखिए कि यहाँ जून और जुलाई के मंथ के समय में यहाँ पे जो तीन लोग हैं उनको यहाँ पे नॉमिनेट किया गया है हमारे प्राइम मिनिस्टर के द्वारा। और वो बेसिकली जिन पर्सन्स को नॉमिनेट किया जाता है वो यहाँ पे जो कोई भी क्लाइमेटी क्रिएट होती है, मैन मेड या नेचुरल डिजास्टर होता है, उस समय में सिटीजन्स को असिस्टेंस जो बेटर वे में जो प्रोवाइड किया जा सके उसके लिए ये यहाँ पे वर्क करते हैं। स्टूडेंट्स, इसके अलावा अगर हम बात करें pm cares fund है जो कम्प्लीटली यहाँ पे वॉलंटरी कंट्रीब्यूशन के ऊपर डिपेंड है। आप इंडिविजुअल लेवल पे दे सकते हो, आप यहाँ पे ऑर्गेनाइजेशन लेवल पे यहाँ पे बेसिकली यहाँ कंट्रीब्यूट कर सकते हो। जो मिनिमम पैसा है, जो सबसे कम पैसा है वो यहाँ पे आप कंट्रीब्यूट कर सकते हो, वो है दस रुपये। जैसे पीएम नेशनल रिलीफ फंड के अंदर सौ रुपये था, इसी तरीके से pm cares fund में आप मिनिमम जो पैसा आप यहाँ पे कंट्रीब्यूट कर सकते हो वो यहाँ पे दस रुपये आप मिनिमम पैसा यहाँ कंट्रीब्यूट कर सकते हो। स्टूडेंट्स, जैसे कि पीएम नेशनल रिलीफ फंड को यहाँ पे कोई भी बजटरी सपोर्ट नहीं था, उसी तरीके से pm cares fund को भी कोई भी बजटरी सपोर्ट नहीं है। और यहाँ पे जो भी पैसा आता है उसका मेन पर्पज़ है कि इसका जो ऑब्जेक्टिव है वो यहाँ पे सर्व होना चाहिए। स्टूडेंट्स, pm cares fund को भी कम्प्लीटली हंड्रेड परसेंट एग्जेम्पशन दिया गया है। हमारा जो इन, इनकम टैक्स एक्ट है उसके थ्रू इसको कम्प्लीटली एग्जेम्पशन है। बट यहाँ पे pm cares fund को क्वालिफाई भी किया गया है कि जो हमारे यहाँ पे जो हमारी कंपनीज एक्ट 2013 के थ्रू यहाँ पे कॉरपोरेट सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटी का जो कॉन्सेप्ट है उसको स्टार्ट किया गया। मीन्स कॉरपोरेट सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटी का कॉन्सेप्ट ये है स्टूडेंट्स कि 2013 के कंपनीज एक्ट के थ्रू इसको इस्टेब्लिश किया गया था कि हमारे यहाँ पे जितनी भी कॉरपोरेट कंपनीज होती हैं उनको अपना दो साल या तीन साल का जो उनको जो बेसिकली उनको जो बेनिफिट मिलता है उस बेनिफिट का एक परसेंट या दो परसेंट उनको स्पेंड करना होता है सोशल सिक्योरिटीज़ में। सोशल सिक्योरिटी लाइक द उनको यहाँ पे बेसिकली लोगों के स्कूल में कुछ डोनेट कर दिया, कहीं पे पार्क के अंदर में कुछ डोनेट कर दिया, इस तरीके का जो पैसा है कॉरपोरेट यहाँ पे जो लोगों से आप पैसा भी कमाते हो कॉरपोरेट की वजह से, तो आपकी कुछ रिस्पॉन्सिबिलिटी बनती है, तो उसको कॉरपोरेट सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटी बोला गया है। तो यहाँ पे अगर कोई कंपनी है उसका टारगेट है वो अचीव नहीं होता है तो वो अपना वो पैसा है वो pm cares fund के अंदर में डोनेट कर सकती है। तो pm cares fund यहाँ पे सीएसआर के थ्रू पैसा है वो रिसीव कर सकता है। ये यहाँ पे डिफरेंट एक पॉइंट है पीएम नेशनल रिलीफ फंड से। इसके अलावा pm cares fund को यहाँ पे अलाउ किया गया है कि आप फॉरेन से जो कंट्रीब्यूशन है वो भी आप रिसीव कर सकते हो। जो एफसीआरए का एक्ट है, फॉरेन कंट्रीब्यूशन रेगुलेशन एक्ट है, जो फॉरेन से जितना भी कंट्रीब्यूशन आता है जिसको रेगुलेट करता है एफसीआरए का एक्ट, वो यहाँ पे अप्लाई नहीं होगा, उससे यहाँ पे एग्जेम्पशन दिया गया है। इसी के लिए pm cares fund के द्वारा एक डिफरेंट अकाउंट ओपन किया गया जहाँ से जो फॉरेन कंट्रीब्यूशन है वो रिसीव किया जाएगा। ये बेसिकली एफसीआरए एक्ट के प्रोविज़न है जिसके अंदर में जो फॉरेन का जो कंट्रीब्यूशन आता है उसको एक अकाउंट के अंदर सेव किया जाता है। ये कुछ उस एक्ट के कुछ प्रोविज़न हैं जिनके बारे में भी आपको पता होना चाहिए। और मिनिस्ट्री ऑफ होम अफेयर है जो एफ सी आर ए एक्ट को यहाँ पे रेगुलेट करती है। तो यहाँ पे F C R A act के थ्रू यहाँ पे जो डोनेशन है वो अलाउ किया गया है पीएम केयर्स फंड में, जो हमको prime minister national relief fund को भी 2011 से जो अलाउ किया गया है कि वो भी फॉरेन से जो कंट्रीब्यूशन है वो रिसीव कर सकते हैं। स्टूडेंट्स, इसके अलावा अगर हम बात करें, एक इंडिपेंडेंट ऑडिटर के द्वारा इसको ऑडिट किया जाएगा, इंडिपेंडेंट ऑडिटर इसको ऑडिट करेंगे। यहाँ पे आरटीआई एक्ट के अंदर इसको नहीं रखा गया था। 2021 के अंदर दिल्ली हाई कोर्ट ने पीएम केयर्स फंड से रिलेटेड एक जजमेंट दिया था जिसमें बोला था कि पीएम केयर्स फंड बेसिकली कोई पब्लिक अथॉरिटी नहीं है। आप देखिए कि जो राइट टू इंफॉर्मेशन एक्ट है, उन्हीं जो आरटीआई एक्ट है, आरटीआई एक्ट ओनली उन्हीं अथॉरिटीज़ के ऊपर लागू होता है जो पब्लिक अथॉरिटी हैं। तो बेसिकली पीएम केयर्स फंड यहाँ पे पब्लिक अथॉरिटी नहीं है, इस वजह से ये आरटीआई के अंडर नहीं आता है। इसका जो ऑडिट है वो कैग के द्वारा नहीं किया जाता है, इंडिपेंडेंट ऑडिटर के द्वारा किया जाएगा। PM cares fund basically PSU से पैसा रिसीव करता है, जो हमारा पीएम नेशनल रिलीफ फंड है वो रिसीव नहीं करता था। इसके अलावा अगर हम बात करें स्टूडेंट्स, अभी रिसेंटली हमारे प्राइम मिनिस्टर के द्वारा जो कोविड की सेकेंड वेव इंडिया के अंदर आई थी, उस समय में बहुत सारे ऐसे चिल्ड्रंस थे जिन्होंने अपने पेरेंट्स को खो दिया था। तो उन चिल्ड्रंस को यहाँ पे फाइनेंशियल सपोर्ट, उनकी एजुकेशनल सपोर्ट के लिए जो पैसा जो स्पेंड किया जाता है वो पीएम केयर्स फंड के थ्रू ही यहाँ पे स्पेंड किया जाता है चिल्ड्रंस के केयर के लिए, जिन्होंने अपने पेरेंट्स को यहाँ पे खो दिया था कोविड नाइन्टीन पेंडेमिक में। तो उनका यहाँ scholarship और उनको हेल्थ इंश्योरेंस के लिए जो पैसा है वो आपको यहाँ पे पीएम केयर्स फंड से देखने को मिलेगा। तो स्टूडेंट्स, ये हमने पीएम केयर्स फंड के बारे में देखा कि कंट्रीब्यूशन में C S I R, C S R है उसका कंट्रीब्यूशन अलाउ है, जो नेशनल रिलीफ फंड के अंदर नहीं था। बाकी प्रोविज़न सेम है, वो भी एक पब्लिक ट्रस्ट के रूप में है, ये भी एक पब्लिक ट्रस्ट के रूप में है। इसके अलावा दिल्ली हाई कोर्ट ने बताया कि ये एक पब्लिक अथॉरिटी नहीं है, इसका जो पैसा है वो गवर्नमेंट के कंसोलिडेट फंड के अंदर भी नहीं जाता है, तो इसको आप यहाँ पे आरटीआई एक्ट के अंदर नहीं रख सकते हो। इंडिपेंडेंट ऑडिटर दोनों को ऑडिट करते हैं। नेशनल रिलीफ फंड में सौ रुपये आप मिनिमम डोनेट कर सकते हो, केयर्स फंड में आप दस रुपये मिनिमम डोनेट कर सकते हो। तो ये दोनों फंड के बारे में आपको पता होना चाहिए, हमारे यूपीएससी के एग्जाम के पर्सपेक्टिव से काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। तो ऐसे ही शॉर्ट वीडियोज़ के थ्रू हम आपसे कंटिन्यू मिलते रहेंगे, तो आप हमारे से जुड़े रहिए। Thank you students, thank you very much.